आए दिन nagpur में हत्या के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं, जो थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। ऐसे में और एक हत्या की खबर nagpur से सामने आई है। nagpur के midc police स्टेशन अंतर्गत राजीव नगर बस स्टॉप के पास पान टपरी पर बैठे दो पुलिस मित्र युवकों पर छह से सात लोगों ने धारदार हथियार से हमला कर दिया। हमले में एक शख्स की मौत हो गई है, जबकि दूसरा गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिन्हें इलाज के लिए लता मंगेशकर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत चिंताजनक बनी हुई है।
मिली जानकारी के मुताबिक मृतक की पहचान राकेश मिश्रा उम्र 27 साल राजीव नगर निवासी के रूप में हुई है और रवि जायसवाल उम्र 28 साल का इलाज चल रहा है। हमले के बाद सभी आरोपी कार में सवार होकर भाग गए। यह घटना बुधवार रात की है। ये दोनों इस इलाके के आरटीओ से जुड़े दस्तावेज तैयार करते थे। वहीं राकेश पुलिस मित्र भी था, यानी police के लिए मुखबिरी का काम करता था। राकेश और उसका साथी रोज शाम को बस स्टॉप पर आकर किनारे की सीढ़ी पर बैठ जाते थे। रोजाना की तरह बुधवार की रात दोनों वहां पर बैठे थे। इसी समय कार से आए छह से सात युवक वहां पहुंच गए। सभी आरोपियों ने अपने चेहरे कपड़े से ढके हुए थे। आरोपी राकेश और रवि के पास पहुंचे और उन पर तेजधार हथियारों से वार करना शुरू कर दिया। राकेश घायल होकर वहीं पर गिर पड़ा। इसलिए रवि अपनी जान बचाने के लिए पास ही एक महिला डॉक्टर के क्लिनिक में घुस गया और शीशे के कैबिन को अंदर से बंद कर दिया। उसका पीछा करते हुए आरोपी वहां पहुंच गया और कैबिन का शीशा तोड़कर अंदर घुस गया और मरीजों व डॉक्टर के सामने ही उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया और कार में बैठकर वहां से भाग गए। जानकारी मिलते ही midc police, police निरीक्षक भीमा नारके और पुलिसकर्मी मौके पर पहुंचे। घायलों को इलाज के लिए लता मंगेशकर अस्पताल भेजा गया। यह अभी तक स्पष्ट नहीं है कि हमला किस कारण से हुआ है। police आरोपियों की तलाश कर रही है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।